सबसे पहले तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि ये एग्जैक्टली क्या हुआ है, किस हद तक हुआ है, कहाँ तक आ, ये कुछ टेक्नोलॉजी से कर दिया, कुछ रिमोट से कुछ कर दिया, ये सब कहाँ का ये टेक्नोलॉजिकल घालमेल क्या समझ में आ रहा है ये?
सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद अपनी शो में बुलाने के लिए।
स्वागत सर।
जहाँ तक मोसाद का ये इंटरवेंशन है जो कि करा है उन्होंने लेबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ, कहते हैं कि कुछ कुछ पाँच छः महीने पहले हसन नसरल्लाह जो कि हिजबुल्लाह के लीडर हैं, उन्होंने एक हिदायत दी थी अपने ग्रुप को कि भाई इजरायली आपको ट्रैक कर सकते हैं, आपका मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करके आपकी लोकेशन के बारे में पता लगा सकते हैं, आपको टारगेट कर सकते हैं, और ऐसा इसराइल ने करा भी था। तो जब इसराइल ने इनको टारगेट करना शुरू करा, उसके बाद ये लोग परेशान हो गए और परेशान होने के बाद इन्होंने एक ताइवानीज कंपनी को ऑर्डर दिया कि साहब मोबाइल फोन डालिए जेब में, स्विच ऑफ कर दीजिए, बैटरी निकाल दीजिए और अब हम पेजर इस्तेमाल करेंगे। तो जैसा आपको पता है ये आ, आ, साफ है अभी तक जो स्टोरी सामने आई है, आ, पेजर का जो शिपमेंट थी वो यूरोप की भी एक कंपनी थी, उसको इंटरसेप्ट करा गया और मोसाद ने उसके अंदर तीन से लेकर पांच ग्राम एक्सप्लोजिव लगाया है जो कि एक खास मैसेज के थ्रू डेटोनेट करा। फिर सोलर पैनल डेटोनेट करे, पेन ड्राइव डेटोनेट करे इन लोगों ने, और और भी कई इलेक्ट्रॉनिक चीजें इन्होंने डेटोनेट करी हैं। जहां तक आपका ये सवाल है कि ये अभी तक हुआ क्या है, मुझे लगता है कि लोग कहते हैं कि चालीस हजार से ज्यादा लोग गाजा में मारे गए हैं, लोग कहते हैं कि बमबारी हुई है, लेकिन इतनी दहशत कभी नहीं हुई जितना ये रिमोट कंट्रोल से डेटोनेटेड पेजर्स की हुई है या वॉकी टॉकीज की हुई है। हाँ, खून खराबा बड़ा हुआ गाजा में, इसमें कोई शक नहीं है, और बहुत मारामारी हुई है, लोग मरे हैं, लोगों की जानें गई हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है, लेकिन इस प्रकार की दहशत, और ये है as a result of not knowing, जिसको हम लोग कहते हैं ना कि जब आपको पता नहीं है क्या होने वाला है तब कोई चीज हो जाती है, उसके पीछे क्या कारण है, तो उससे ज्यादा डर लगता है। अगर हवाई जहाज से बम गिर रहे हैं तो आप टनल में जा सकते हैं, आप बेसमेंट में जा सकते हैं, लेकिन आपकी जो जेब में पेजर है आप उससे कैसे बचेंगे? You know, घर में कोई गया, वॉशिंग मशीन फट गई, टेलीविजन फट गया, माइक्रोवेव फट गया, पानी गर्म कर रहा है, सोलर पैनल फट गया, आप इन सब चीजों से बच नहीं सकते। तो बेसिकली इजराइल ने क्या करा है, एक अगर मैं सेंटेंस में आपको बता दूं, Israel has sent Hezbollah back to the stone age. अब जो गाड़ी के अंदर अपना चाबी डाल के गाड़ी को स्विच ऑन करेगा उसको डर लगेगा कहीं गाड़ी तो नहीं फट जाएगी। अगर टेलीविजन चलाएगा तो उसको यह लगेगा कहीं रिमोट में कुछ है तो नहीं कि मेरा हाथ उड़ जाए। ये दहशत इजराइल ने हिजबुल्लाह के दिमाग में डाल दी और ये सबसे बड़ी जीत है। ये दहशत, इतने लोग मारे गए ये ऐसा कुछ नहीं है, ज्यादा लोग नहीं मारे गए, क्योंकि जो हमास के ऊपर अटैक हुआ था उसमें तो चालीस हजार से ऊपर लोग मर गए। तो ये इतनी बड़ी जीत नहीं है लोगों के मरने की या चोटिल होने की, जीत ये है कि अब हिजबुल्लाह डर के साये में जिएगा। ये सबसे बड़ी इजराइल की और मोसाद की जीत है।
हाँ, इससे पहले कि मैं अपने बाकी मेहमानों के पास भी जाऊं, हमारे साथ कनिष्क गौड़ भी जुड़ चुके हैं, डिजिटल और टेक एक्सपर्ट हैं। बहुत बहुत स्वागत है कनिष्क आपका। और हमारे साथ हैं देश के जाने माने साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट और cyber law expert Pawan Duggal साहब भी। पवन जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। पर मेजर अरे एक एक छोटा सा सवाल मेरा ये रहेगा, क्योंकि मैं अपने दर्शकों को बहुत ज़्यादा क्यूरोसिटी में उनको होल्ड नहीं करना चाहता हूं। हर कोई यही पूछ रहा है, आपने भी कहा कि रिमोट से ये डिटोनेट किए गए हैं, क्या ये वाकई में रिमोट से बिना किसी फिजिकल टच या बिना किसी फिजिकल एंगेजमेंट के क्या पॉसिबल है? आप वेपन एक्सपर्ट भी हैं, आपने अपने सर्विस के दौरान इसकी पढ़ाई भी की है, I am sure. थोड़ा बताएं सर, क्या क्या वाकई में बिना फिजिकल एंगेजमेंट के हम किसी भी डिवाइस को एक वेपन में कन्वर्ट कर सकते हैं? क्या आपको ऐसा लग रहा है?
ढाई हजार रुपए का, डेढ़ हजार रुपए का आता है। आप आप उसको फिक्सअप कर सकते हैं, आप उसको फिट कर सकते हैं एक्सप्लोजिव से, और आप रिमोटली एक मोबाइल नंबर को डायल करके उसको डेटोनेट कर सकते हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये बड़ी आम सी बात है। और terrorist all over the world they do it. ये ये होता है, ये ये आम सी बात है, इसमें कोई अचंभे वाली बात नहीं है, होता है, बड़ा कॉमन है।
ऑल।